Hello brother and sister, once again welcome to YouTube channel Learning By Interest. तो आज हम क्या करेंगे, आज हम करेंगे क्लास 11 चैप्टर 1 सेट्स की एक्सरसाइज 1.6 की question number 1 2 3 4, वो अधूरी कहानी जो कि 1.5 एक्सरसाइज तक ख़त्म हो, हो, होने वाली थी, पर 1.6 भी आ गई। यार ये तो बहुत कठिन लग रहा है क्योंकि इसमें तो वर्ड प्रॉब्लम्स हैं। वर्ड प्रॉब्लम से तो टेंथ तक हमने पीछा छुड़ाया, पर अब इलेवेंथ में फिर से आ गई। यार ये चीज़ें छूटती क्यों नहीं है, स्टेटमेंट्स ये छूटती क्यों नहीं है। तो चलो इनको छुड़ाने के लिए, छुड़ा तो सकते नहीं है ना, पर इनको थोड़ा सा इजी बनाने के लिए हम इस एक्सरसाइज को शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ। और एक्सरसाइज 1.6 के इसमें 1 2 3 4 क्वेश्चन हम करने वाले हैं, और बाकी कहाँ करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, यानी कि नेक्स्ट वीडियो में आ जाएगी पूरी पूरी एक्सरसाइज। तो चलते हैं फिर करते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमने देखा, if X and Y are two sets such that N X 17 और एन वाई 23 और एक्स यूनियन वाई 38 और एक्स इंटरसेक्शन वाई, इसमें तो डायरेक्ट पूछ लिया भैया। अरे पहला क्वेश्चन है, थोड़ा सा आसान करेंगे, थोड़ा कंफर्टेबल करेंगे, उसके बाद पे लेंगे, देखते जाओ कैसे। देखो तो सबसे पहले एक फार्मूला यूज़ होगा हमेशा की तरह, पूरी एक्सरसाइज में सिर्फ एक ही फार्मूला है, दम से लगा देना, बस हो गया। जिसको समझ आ गया फार्मूला, जिसको समझ आ गई चीज़ें कि कौन सी चीज़ क्या है, कौन सी चीज़ एक्स है, कौन सी चीज़ वाई है, कौन सी यूनियन है, कौन सी इंटरसेक्शन है, जिसको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई उसका चैप्टर तो, उसकी एक्सरसाइज तो आराम से हो जाएगी, कुछ कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ क्या क्या है हमारे पास, हमको एक्स दिया गया है, एक्स कितना है अपने पास, एक्स है अपने पास 17, वाई है अपने पास 23 और एक्स यूनियन वाई है अपने पास 38। साथ साथ करो, उठा लो पेन, उठा लो रजिस्टर और करना शुरू कर दो। एक्स इंटरसेक्शन वाई, तो सबसे पहले एक फॉर्मूला है जो कि है N X union Y is equal to N X plus N Y और माइनस एक्स इंटरसेक्शन वाई। तो ये एक फॉर्मूला है, इसी को पूरे पूरी एक्सरसाइज में यूज़ करेंगे। लास्ट एक्सरसाइज, इसके बाद मिसलिनियस है, मिसलिनियस में भी इसके क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो करते हैं, चलो सबसे पहले वैल्यू वैल्यूज पुट कर दो। यूनियन निकालना है, यूनियन तो दिया हुआ है भैया, तो 38 यूनियन दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है 17, 23 दिया हुआ है वाई और माइनस का एन एक्स इंटरसेक्शन वाई करना है हमको फाइंड। तो ठीक है, इंटरसेक्शन यानी फाइंड करना हमको, सीधी चीज़ ये है। तो चलो कर लेते हैं, क्या दिक्कत है। तो सबसे पहले इन दोनों को प्लस करो, कितना होगा 17 और 23 कितना होगा 40, 40 होगा, हो जाएगा, क्यों नहीं हो जाएगा। देखो देखो 3 तो 0 कैरी 1 2 2 4, ठीक है। तो 40 हो जाएगा, 40 वहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा 38 माइनस का 40, क्योंकि यहाँ पर प्लस का होगा, एंड इक्वल्स टू माइनस का एन एक्स इंटरसेक्शन वाई। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसको वहाँ भेज दो और उसको यहाँ यहाँ ले जाओ, सेम चीज़ होगी, क्योंकि माइनस माइनस कट जाएगा, तो यहाँ बचेगा माइनस का 2, यहाँ बचेगा माइनस का एन इंटरसेक्शन वाई, और ये कट गया। लो मैंने बताया कट गया तो कट गया। एक्स इंटरसेक्शन वाई कितना आ गया अपना, 2 आ गया।
ये लो भैया आ गया पहले का आंसर। ऐसे ही दूसरा करेंगे, दूसरे में भी एक्स दिया हुआ है फिफ्टीन, तो डायरेक्ट पुट कर दें फॉर्मूले में, पुट कर देते हैं। चलो तो देखो इधर यूनियन दिया हुआ है एटीन, तो eighteen is equal to twenty three minus, क्योंकि इन दोनों को प्लस करो, देखो फाइव प्लस एट, तो यानी फाइव प्लस करेंगे तो ट्वेंटी और थ्री प्लस करेंगे ट्वेंटी थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा एक्स इंटरसेक्शन वाई। फिर से ट्वेंटी थ्री को उधर भेजो, एटीन माइनस का twenty three is equal to minus का एक्स इंटरसेक्शन वाई। अब क्या आएगा, माइनस करो फाइव, माइनस का five minus A intersection Y, तो ये लो कट गया, एक्स इंटरसेक्शन वाई अपना आ गया फाइव। तो चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, टाइम भी बचेगा, क्वेश्चन भी होंगे। Group of forty peoples, A A ने लिया है हिंदी, बी ने लिया है मतलब एक्स ने लिया है हिंदी, वाई ने लिया है इंग्लिश, और एच यूनियन ई यानी कि एच यानी कि हिंदी वालों का और इंग्लिश वालों का यूनियन फाइंड करना है। आसान सी चीज़ है, फॉर्मूले पुट कर दो। और ग्रुप कितने का है, फोर हंड्रेड पीपल्स का, ठीक है। तो आप पुट कर देते हैं, चलो वैल्यूज़। तो सबसे पहले तो सबसे पहले ये लो एच यूनियन ई कितना अपने पास फोर हंड्रेड, एक्स मतलब एच कितना अपने पास टू फिफ्टी और वाई कितना अपने पास टू हंड्रेड। और फाइंड क्या करना है, एच या फिर एच इंटरसेक्शन ई, ये ई है भैया, ई है, अरे ये एक्स वाई के चक्कर में ये भूल गया था मैं, और यहाँ पर ये गलत हो गया, तो इसको चेक कर लेना, एच इंटरसेक्शन ई होगा, ठीक है क्वेश्चन में। तो चलो अब कर देते हैं वैल्यूज पुट। तो four hundred is equal to two fifty plus two hundred, जल्दी कैलकुलेशन कर लो, फोर हंड्रेड एंड फिफ्टी और माइनस का एच इंटरसेक्शन ई, एक्स लिखो एच लिखो सब सेम है, ठीक है। और यहाँ पर माइनस करेंगे, four hundred minus four fifty कितना आएगा, सबकी गिनती इतनी तो सही होगी, यहाँ पर हो जाएगा फिफ्टी, तो आएगा एच इंटरसेक्शन ई कितना आएगा फिफ्टी। तो करो जल्दी से कैलकुलेशन और लिखो कमेंट में आंसर। तो ऐसे अपने पास नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्थ में, ऐसे अपने पास क्या, ऐसे अपने पास ट्वेंटी वन, फिर टी है थर्टी टू, इंटरसेक्शन है इलेवन, इस बार यूनियन फाइंड करना है ना, एस यूनियन टी फाइंड करना है, twenty one plus thirty two minus में इलेवन कर दो और आंसर आपके हाथ में, अरे हाथ में नहीं किताब में। तो यहाँ पर कितना हुआ तीन, और ये हो जाएगा तीन दो पाँच माइनस ग्यारह। अरे ये क्या है, ये क्या है, ये तो फोर्टी टू है। चलो जी हो गया, ये लो भैया हो गया। एक्सरसाइज के चार क्वेश्चन हो गए समाप्त, इसी के साथ ये वीडियो भी समाप्त। तो thank you all for watching till end, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और करेंगे चैप्टर को ख़त्म। चलो बाय बाय।